आपने अक्सर देखा होगा कि चमगादड़ एक ऐसा प्राणी है जो दिन के समय किसी पेड़ या गुफा में उल्टा लटका होता है, जबकि अन्य किसी पक्षी को आपने उल्टा लटकते हुए नहीं देखा होगा। इस प्राणी को आप निशाचर भी कह सकते हैं, क्योंकि यह दिन के समय उल्टे लटके हुए सोते रहते हैं और रात का अंधेरा होते ही ये अपने शिकार की तलाश में निकल जाते हैं। आपको बता दें कि यह दुनिया का एकमात्र ऐसा स्तनधारी प्राणी है जो आकाश में उड़ान भर सकता है। दुनिया भर में चमगादड़ की एक हज़ार से भी ज़्यादा प्रजातियां हैं। इस प्राणी को देखकर बहुत से लोगों के मन में सवाल होता है कि चमगादड़ की आंखें होती हैं या नहीं। तो आपको बता दें कि इनकी आंखें होती हैं, लेकिन यह दिन में प्रकाश की वजह से बहुत कम देख पाते हैं। इनको दो वर्गों में बांटा गया है। पहले वह चमगादड़ होते हैं जो रात में अपना शिकार या भोजन को खोजने के लिए प्रतिध्वनि का इस्तेमाल करते हैं, जबकि दूसरे प्रकार के चमगादड़ देखकर अपने भोजन की तलाश करते हैं। तो आखिर चमगादड़ उल्टा क्यों लटकते हैं? दरअसल चमगादड़ उल्टा इसलिए लटकते हैं क्योंकि इससे इनको उड़ान भरने में आसानी होती है। यह अन्य पक्षियों की तरह ज़मीन से उड़ान नहीं भर सकते हैं। इनके पैर अविकसित होते हैं और इतने छोटे होते हैं कि यह ज़मीन से उड़ने के लिए गति पकड़ने में मदद नहीं कर पाते हैं। ज़मीन पर इनके पैर शरीर का वजन नहीं संभाल पाते हैं और आपने बहुत ही कम बार ऐसा देखा होगा कि कोई चमगादड़ ज़मीन पर बैठा हुआ हो। अगर यह किसी कारण ज़मीन पर बैठ भी जाते हैं तो ऐसा लगता है कि यह पसरे हुए हैं। इसके अलावा अक्सर लोगों के मन में एक और सवाल होता है कि जब चमगादड़ उल्टा लटकते हुए सोते हैं तो यह नीचे क्यों नहीं गिरते? इसका कारण यह है कि इनके पैरों की नसें इस तरह व्यवस्थित रहती हैं कि इनका वजन ही पैरों को मजबूत पकड़ बनाने में मदद करता है। इनके वजन से पैरों को मिलने वाली मजबूत पकड़ के कारण यह सोने के दौरान भी नीचे ज़मीन पर नहीं गिरते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि चमगादड़ दो तरह से अपने शिकार का पता लगाते हैं, पहला प्रतिध्वनि और दूसरा देखकर या सूंघ कर। प्रतिध्वनि में यह शिकार का पता लगाने के लिए ध्वनि तरंग को भेजते हैं। जब यह ध्वनि तरंग किसी शिकार से टकराकर इनके कानों तक पहुंचती है तो इससे चमगादड़ को शिकार का पता चल जाता है। इस तरह यह देखकर और प्रतिध्वनि का इस्तेमाल करके रात में अपने भोजन की तलाश करते हैं। दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।